J T C holidays प्रस्तुत करता है Bali virtual tour. Mount Batur पक्षियों के सुखदायक शोर से लेकर प्राकृतिक अजूबों के साथ आंखों के दृश्य तक, यहाँ आप हर चीज को देख सकते हैं। अद्वितीय तटरेखा और सूर्यास्त पृष्ठभूमि की एक राजसी सेटिंग के साथ यह मंदिर दुनिया भर के पर्यटकों को बहुत आकर्षित करता है। नाटकीय रूप से एक खड़ी चट्टान के ऊपर स्थित पुरा लुहुर उलुवातु छह प्रमुख मंदिरों में से एक माना जाता है जो बाली के आध्यात्मिक स्तंभ हैं। आपने उबुद में तेगलालांग राइस टेरेस के बारे में पहले ही सुना होगा, तो जब आप बाली की यात्रा कर रहे हों तो यह एक और जगह है जो आपके लिए जरूरी है। आप रोमांच के प्रामाणिक रोमांच का स्वाद लेना चाहते हैं? बाली स्विंग बाली में सबसे ज्यादा देखे जाने वाले आकर्षणों में से एक है। अपने आप को सभी प्रकार की अराजकता से क्षमा करें और उबुद बंदर वन में एक छोटी शरण लें जो बाली में घूमने के लिए सबसे ताज़ा स्थानों में से एक है। बाली में महान धार्मिक महत्व के पर्यटन स्थलों में से एक गोआ गजह, जिसे पर्यटकों द्वारा हाथी गुफा के रूप में अधिक जाना जाता है, यार एक हिंदू मंदिर है। ब्राटन झील के तट पर स्थित पुरा उलुन दानु ब्राटन एक भव्य हिंदू मंदिर है, जहां हर दिन सैकड़ों पर्यटक आते हैं। यदि आप बाली में साफ सुथरी प्रकृति की तलाश में हैं, तो नुसा पेनिडा एक आदर्श गंतव्य हो सकता है। सुंदर पगडंडी जो सैकड़ों सीढ़ियों से नीचे जाती है, एक गंदगी वाली सड़क और चावल के खेत से कुपुल गांव में एक असली झरने की ओर ले जाते हैं। इस पार्क में आए बिना आपका बाली साहसिक कार्य पूरा नहीं होगा। यदि आप एक सनकी पारिवारिक मुठभेड़ की तलाश में हैं, तो आपको बाली सफारी और मरीन पार्क पसंद आएगा। अपने परिवार के साथ पूरी तरह से सुखद दिन बिताने के लिए बाली में वाटरबॉम्ब वाटर पार्क जैसे कुछ ही आकर्षण हैं। बाली में अपना एक दिन आध्यात्मिकता, प्रकृति, संस्कृति और शांति के लिए समर्पित करें। गरुड़ विष्णु को तुरंत अपने यात्रा कार्यक्रम में शामिल करें। यह श्रद्धेय मंदिर मध्य बाली के मनुकाया गांव में स्थित है। तीरथ एम्पुल मंदिर बुराई पर अच्छाई की कहानी से घिरा एक पौराणिक स्थान है और यह राष्ट्रीय विरासत स्थलों में से एक है।
माउंट अगुंग की ढलानों पर स्थित बेसाकेह मंदिर बाली के सबसे बड़े पर्यटन स्थलों में से एक है। एक हजार साल से भी पहले बने इस मंदिर को मदर टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। यह बाली समुद्र तट अपने रिजर्व में पर्याप्त संख्या में भोजनालयों, बार और रिजॉर्ट्स के साथ मछली पकड़ने के गांव से खूबसूरती से एक पर्यटक आनंद में बदल गया है। बाली के नज़दीक स्थित एक और द्वीप नुसा लेम्बोंगन एक आकर्षक स्थान है जहां आपके सामने देखने के लिए अकल्पनीय दृश्यों को रखा गया है। यदि आप चिड़ियाघर से कुछ अलग खोज रहे हैं जहां शानदार जीव बंद हैं, तो आपको बाली बर्ड पार्क और रेप्टाइल पार्क की यात्रा करनी होगी। स्तनधारियों और पक्षियों सहित वन्यजीव प्रजातियों की एक विविध श्रेणी का घर, बाली ज़ू बाली में घूमने के लिए शीर्ष स्थानों में से एक है। झरने असली लग सकते हैं, और जब आप अपनी बाली यात्रा पर तुकड़ सेपुंग जलप्रपात की यात्रा करेंगे तो आपको इसका एहसास होगा। बाली द्वीप कई झरनों का घर है, और उनमें से सबसे लोकप्रिय है तेगनंगा झरना। बाली में देखने के लिए सबसे प्रतिष्ठित स्थानों में इसके चावल के खेत हैं जो दूर से मखमल की आश्चर्यजनक हरी चादरों की तरह दिखते हैं। बाली जाने वाले सभी जोड़ों द्वारा अनुभव किया जाने वाला एक अंततः रोमांटिक संबंध, सनसेट डिनर क्रूज किसी भी बाली यात्रा कार्यक्रम का एक अनिवार्य हिस्सा है। फिन्स बीच क्लब एक शांत हैंगआउट स्थान जहां आप बिना किसी रुकावट के अपने समूह के साथ चिल कर सकते हैं। कुटा नाइट मार्केट कुटा में जालान ब्लाम्बंगा पर स्थित एक गतिशील एन्क्लेव है और यहां उपलब्ध भोजन विकल्पों की विविधता के लिए सबसे अच्छी तरह से जाना जाता है। एक रमणीय समुद्र तट स्थान के साथ संडे बीच क्लब में घूमने, खाने और बाली के सार को अपने दिल और अपने कैमरे में कैद करने के लिए जाया जा सकता है। एक ग्लास वाइन या सिग्नेचर कॉकटेल के साथ समुद्र के किनारे उग्र सूर्यास्त देखने के लिए जिम्बरन में रॉक बार आपकी सबसे अच्छी शर्त है। बाली के व्यस्त लोकप्रिय भीड़ भाड़ वाले समुद्र तटों से एक ब्रेक लें और सानूर की ओर प्रस्थान करें, जो अपने विचित्र और शांत वातावरण के लिए जाना जाता है। बाली में आने वाले समुद्र तट प्रेमियों के लिए एक सुरम्य छुट्टी गंतव्य तंजुंग बेनोआ बीच एक शांतिपूर्ण प्रवास के अनुभव के लिए एकदम सही है। कई छोटे समुद्र तटों द्वारा निर्मित लोविना बीच इसके भीतर कई स्थानीय बस्तियों को कवर करता है। यदि आप एक साहसिक सड़क यात्रा के लिए हैं तो आप इस एकांत समुद्र तट का पता लगाने की कोशिश करेंगे।
सुलुबन बीच, जिसे आमतौर पर बाहरी लोगों के बीच ब्लू पॉइंट बीच के रूप में जाना जाता है, बाली में एक स्वर्गीय समुद्री पलायन है। यह बाजार उबुद के केंद्र में है और खरीदारी के लिए स्मारिका और क्राफ्टवर्क जैसे रजाई सिले हुए बैटिक कैमिसोल के लिए सबसे अच्छा टहलता है। तराशे गए लकड़ी के शोपीस से लेकर समकालीन कला आधारित पेंटिंग तक, सुखावती कला बाजार उत्कृष्ट कृतियों का केंद्र है। यह वन वे स्ट्रीट सबसे अच्छे नाइट लाइफ क्लबों से लेकर शॉपिंग सेंटर और कुटा के होटलों तक है। स्थानीय रूप से पासर मालम सिंधु के रूप में जाना जाता है और यह रात का बाजार आपको अपनी दैनिक आवश्यकताओं की सूची से अन्य वस्तुओं के लिए ताज़ा सुबह की किराने का सामान प्रदान कर सकता है। बाली में घूमने के लिए चेदी क्लब सबसे अच्छी जगहों में गिना जाता है क्योंकि यहाँ भोजन और रोमांच के अजीबोगरीब संयोजन का आनंद लिया जा सकता है। प्रकृति की कंपनी का आनंद लें, एक शांत नदी की धारा की शांति और पाक कला की प्रतिभा। समय बाली में स्वैप्ट अवे अपने प्रियजनों के साथ एक शानदार शाम बिताइए। बाली में सीसाल्ट सेमिन्याक में एक बेजोड़ तटीय भोजन का अनुभव खरीदें, जो कि साधारण सेटअप वाला एक लोकप्रिय समुद्री भोजन रेस्टोरेंट है। अगर बाली में कुछ दिन बिताने के बाद आपकी स्वाद कलिकाएं बाली के व्यंजनों के अलावा कुछ और तरस रही हैं, तो उन्हें बेहतरीन जापानी भोजन खिलाएं। इस स्थल में भोजन के कई प्रकार के अनुभव हैं क्योंकि इसमें एक हवादार रेस्टोरेंट, लाउंज, बार और निजी बैठने की जगह शामिल है। यदि आप बाली में कुछ प्रामाणिक जंगल के अनुभवों की तलाश में वन्यजीव उत्साही हैं, तो आपको हाथी सफारी पार्क से बेहतर जगह नहीं मिलेगी। बाली में देखने के लिए आसानी से सबसे अच्छी जगहों में से एक, तीरथ गंगा एक शाही महल है जो विशाल पानी के बगीचों के बीच में बनाया गया है। रॉक कट मंदिरों और बाली में देखने के लिए सबसे लोकप्रिय स्थानों में से एक, गुनुंग कावी मंदिर को वार्मदेव राजवंश का मकबरा भी माना जाता है। बाली में उन पर्यटन स्थलों में से एक जहां आध्यात्मिकता और सुरम्यता दर्शकों के लिए एक अविस्मरणीय उपचार बनाने के लिए एक साथ आती है, बैराटन झील बाली की दूसरी सबसे बड़ी झील है। यह अविश्वसनीय जल महल कभी शाही घर था और इसका निर्माण करांगसेम के राजा द्वारा किया गया था। उबुद पैलेस एक प्रमुख मील का पत्थर और एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक स्मारक है जिसका निर्माण वर्ष अठारह सौ से अठारह सौ तेईस के बीच किया गया था।
कैंपोहान रिज वो जगह है जहां रोमांच प्रकृति से मिलता है और स्थानीय रोमांच चाहने वालों के साथ साथ बाली में कुछ कार्रवाई करने के इच्छुक पर्यटकों के लिए एक ताज़ा अनुभव बनाता है। चिंतामणि में माउंट आबांग और माउंट बटूर के बीच बसी एक विशाल झील, बाटूर झील बाली में सबसे शानदार दर्शनीय स्थलों में से एक है। पुरी लुकिसन संग्रहालय में जाकर पारंपरिक और समकालीन बालिनी कला और शिल्प के विभिन्न रूपों से परिचित हों, जिसे बाली में शीर्ष पर्यटक स्थलों में से एक माना जाता है। थ्री डी भ्रम के अद्भुत वर्गीकरण के साथ ड्रीम म्यूजियम जोन बाली के सबसे मज़ेदार आकर्षणों में से एक है। यदि आप कला और विलासिता के प्रेमी हैं, तो ब्लेंको पुनर्जागरण संग्रहालय का दौरा करना उबुद में एक जरूरी जगह है। J T C Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।